तो नमस्कार दोस्तों, आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो हम बनाने वाले हैं जिसके अंदर हम कंपैरिजन करेंगे हमारे Canon M fifty Mark two और iPhone fourteen Pro Max का, कि दोनों के अंदर से कौन सी की वीडियो क्लियरिटी कैसी है और कौन से की वीडियो क्लियरिटी कम है, या किसके अंदर हमें किस चीज़ की जरूरत पड़ती है और किस कौन सी चीज़ हमें फोन के अंदर इनबिल्ट मिलती है और कौन सी चीज़ हमें कैमरा के अंदर इनबिल्ट मिलती है। तो अभी आप तो अभी आप यहाँ पे दो वीडियो रिकॉर्डिंग देख रहे होगे एक साथ, एक इस वाले कैमरा में, एक इस वाले कैमरा में, और इसके साथ ही मैं सिंगल जो माइक है वो मैंने सिर्फ कैमरा में लगा रखा है और उसी से मैं ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोनों। अगर वीडियो शूट करोगे तो आप देखोगे कि मोबाइल का जो कैमरा होता है उसके अंदर एक्सपोजर ज्यादा रहता है, जबकि कैमरा के अंदर जो एक्सपोजर है वो कम रहता है। इसलिए जो लाइटिंग की जरूरत है वो मोबाइल के अंदर कम पड़ती है और कैमरा के अंदर ज्यादा पड़ती है। ऐसे जैसे मैंने पास से लाइटिंग यूज की है तो इस टाइम पे मेरे लिए लाइट एनफ है दोनों में, और कैमरा के अंदर ज्यादा ब्राइटनेस आती है, और जो मोबाइल के अंदर वीडियो रिकॉर्ड होती है उसके अंदर ज्यादा ब्राइटनेस आती है as compare to camera. Camera के अंदर ब्राइटनेस कैमरा कंट्रोल करता है, क्योंकि क्योंकि एक्चुअल में जो चीज होती है ना वो ये होता है कि जो चीज जिस काम के लिए बनी है एक्चुअल में उसका तोड़ नहीं होता। मान लिया हमने एक मोबाइल यूज करना शुरू कर दिया, मोबाइल के अंदर हमारे कैमराज आ गए हैं आजकल बताते हैं, लेकिन उसके बावजूद लोग इतने महंगे महंगे कैमराज क्यों खरीदते हैं? क्योंकि एक्चुअल में कैमरा जो काम कर सकता है वो मोबाइल नहीं कर सकता। ये कंपेटेबल डिवाइस है जिसके अंदर आप आपकी बहुत सारी चीजें यूज कर सकते हो। अगर आप कहीं गए हो तो आपको कैमरा कैरी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप एक मोबाइल से ही सारी वीडियो शूट कर सकते हो। लेकिन इसके अंदर कुछ लिमिटेशंस भी होती है। जैसे मेरा मोबाइल है ये फोर्टीन प्रो मैक्स, इसके अंदर जो सिनेमैटिक वीडियो है जिसके अंदर बैकग्राउंड ब्लर होता है वो वाली वीडियो मैं थर्टी एफ पी एस पे ही रिकॉर्ड कर सकता हूँ एच डी में, और अगर मुझे फोर के में रिकॉर्ड करनी है तो ही मैं उसको twenty four F P S पे रिकॉर्ड कर सकता हूँ। उसके बाद बात आती है कि जो हमारा कैमरा होता है, कैमरा के अंदर हमारे Canon M fifty Mark two के अंदर twenty five F P S, fifty F P S पे एच डी में हम रिकॉर्ड कर सकते हैं, और फोर के में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं twenty five F P S पे, लेकिन उसमें जो कैमरा क्रॉप सेंसर का ऑप्शन होता है वो एक्टिवेट हो जाता है। अगर मैं यहाँ पे फोर के में वीडियो रिकॉर्ड करूंगा तो अभी जैसे मैं पास में बैठ के वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अपने कैमरा के, ऐसे नहीं कर पाऊंगा। उसके लिए मुझे अपने कैमरा को बहुत दूर रखना पड़ेगा जहां से मेरी वीडियो रिकॉर्ड होगी, और उसके बाद अगर मुझे आना जाना है तो मुझे काफी डिस्टेंस यहाँ पे रखना पड़ेगा। अभी मैं बिल्कुल अपने जो मोबाइल है उसमें मैंने वन एक्स जूम कर रखा है और कैमरा के अंदर भी मैंने जो इसका मिनिमम पंद्रह एम एम जो है डिस्टेंस वो कर रखा है। तो इसके अंदर आप देख सकते हो कि मैं मोबाइल के बिल्कुल पास हूँ और कैमरा के भी बिल्कुल पास हूँ। उसका रीजन यही है कि अभी मैंने बिल्कुल मिनिमम पे कर रखा है। लेकिन उसके बाद एक और चीज आती है, वो है हमारा आफ्टर वीडियो शूटिंग, हम वीडियो के अंदर कितनी एडिटिंग कर सकते हैं, कितनी कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं। इसके अंदर हमारा जो कैमरा है वो विनर रहता है, क्योंकि हम कैमरा के अंदर जो फुटेज शूट करते हैं उसके अंदर हम ज़्यादा कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं as compare to mobile. Mobile के अंदर हमने जो वीडियो शूट की है हमें वही वीडियो अपलोड करनी पड़ेगी। हम ज़्यादा कलर्स के अंदर सैचुरेशन ऐड करना या कम करना, एक्सपोजर ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते हैं, उस कंडीशन में इमेज हमारी खराब हो जाती है। लेकिन कैमरा के अंदर हम वो सब चीजें कर सकते हैं कुछ हद तक। और उसके बाद कैमरा के अंदर हम सी लॉग प्रोफाइल में अगर वीडियो शूट करते हैं तो उसके बाद तो हम उसमें और अच्छे से कुछ भी कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपने अभी इतनी सारी ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग देख ली है, इनमें से कौन सी कैमरा की रिकॉर्डिंग है और कौन सी मोबाइल की रिकॉर्डिंग है। I think आप में से कुछ लोगों ने गैस भी कर लिया होगा, लेकिन मैं फिर भी अपनी तरफ से बता देता हूँ। ये जो है मेरी मोबाइल में रिकॉर्डिंग हो रही है और ये वाली जो रिकॉर्डिंग है ये मैंने कैमरा के अंदर स्टार्ट कर रखी है। तो आप में से कितने लोग सही थे मुझे कमेंट करके नीचे जरूर बताना, और कितने लोग आप में से गलत थे कोई मुझे बता सकते हैं। होता क्या है ना कि कैमरा के अंदर हमारे बहुत सारे फिल्टर्स होते हैं और बहुत सारे प्लस पॉइंट होते हैं। अपर्चर कम करना, I S O कम करना, या उसके अलावा शटर स्पीड हम कम ज्यादा कर सकते हैं as compare to mobile. Mobile में जब हम ये सब चीजें करते हैं तो हमारी, आपने देखा होगा कि ऐसे ऐसे वीडियो ब्लिंक करना स्टार्ट कर देती है बहुत बार जब हम रात के समय में हाई फ्रेम पे वीडियो शूट करते हैं। लेकिन ऐसा कैमरा के अंदर बहुत कम होता है, कैमरा उसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता है। तो अब बात आती है कि आपको क्या खरीदना चाहिए। आप ये वीडियो देख के कंपेयर कर सकते हो। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप बिगिनर हो और आपके पास आईफोन है ऑलरेडी तो अभी आप कैमरा मत खरीदो, और अगर आपके पास पैसे हैं तो आप कैमरा खरीद सकते हो, अदरवाइज आप आईफोन से ही वीडियो शूट कर सकते हो। और अगर आपको अच्छी वीडियो क्लियरिटी चाहिए और अच्छा अगर आपको कंटेंट बनाना है तो आप कैमरा यूज कर सकते हो। कैमरा के अंदर एक चीज और अच्छी होती है कि इसके अंदर आप ऑडियो रिकॉर्डिंग को फिल्टर कर सकते हो, जो नॉइस रिडक्शन है उसको कम कर सकते हो। इसके अंदर ऑटो ट्यून फिल्टर होता है, उसको आप कम या ज्यादा कर सकते हो। जो नॉइस का गेन है वो कम ज्यादा कर सकते हो। मोबाइल के अंदर आपको वो ऑप्शंस नहीं मिलते हैं। मोबाइल के अंदर आपने जो रिकॉर्डिंग है वो गेन कर ली, उसके बाद आप उसको आफ्टर एडिटिंग ही कम या ज्यादा कर सकते हो, लेकिन कैमरा के अंदर आपको ऑलरेडी ये ऑप्शंस पहले से मिलते हैं। तो ये आज का हमारा कंपैरिजन था दोनों मोबाइल और कैमरा में। अगर आपको हमारा ये कंपैरिजन अच्छा लगा हो और अगर आप चाहते हैं इन फ्यूचर में और कोई कंपैरिजन करूं कैमरा का, मोबाइल का, या फिर गोप्रो भी हमारे पास है उसका भी हम कंपैरिजन कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।